सब्सक्राइब करें Knowledge of Medicine चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें दवाओं के बारे में लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel knowledge of medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Clear wax के बारे में, जो कि एक एक प्रकार का आपका Ear Drop है, जिसका प्रयोग आपको ज़्यादातर हमारे कान में जो wax बन जाते हैं उसको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो हम जानेंगे कि यह Clear wax क्या है, क्या-क्या इसके यूजेज हैं, क्या कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं। साथ साथ वीडियो के लास्ट में हम यह भी जानेंगे कि वह कौन से व्यक्ति है जिसे यह ear wax नहीं डालना चाहिए अपने कान में, साथ साथ इसे कान में डालने का सही तरीका क्या है। तो इन महत्वपूर्ण टॉपिक्स के बारे में हम आज सीखने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखें, क्योंकि जो दवाओं की अधूरी जानकारी होती है वह काफ़ी घातक होती है। तो वीडियो को लाइक करें एवं चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं हूं आपका दोस्त किशन। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम Clear wax की बात करें तो यह एक प्रकार का आपका Ear Drop है, जिसका प्रयोग आपको हमारे कान में बनने वाले एक्स्ट्रा wax को ठीक करने के लिए किया जाता है। अगर हम इसके मूल इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो उसमें आपका पारा डाइक्लोरोबेंजीन, क्लोरोब्यूटेन और टेरपेटेन ऑयल है। तो ये इनके कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं। बट अगर हम जानते हैं इसके ब्रांड नेम्स के बारे में, क्योंकि यह आपको मेडिकल स्टोर पे ज़्यादातर आपको ब्रांड नेम से मिलेगी, तो अगर हम इनके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम्स की बात करें तो उसमें आपको Soli wax, मैक्स केयर एवं Clear wax हैं। बट हो सकता है आपके एरिया में इन ब्रांड्स के अलावा किसी और ब्रांड नेम से मिलती हो, बट जो इसका जो काम होता है, जो इसका मूल इंग्रेडिएंट होगा वह आपका सेम होगा, काम भी सेम होगा, एरिया के आधार पर आपका ब्रांड नेम चेंज हो सकता है। अब हम जान लेते हैं दोस्तों इसके यूजेज के बारे में विस्तार से। तो आपका Clear wax का प्रयोग Wax डिजॉल्विंग के लिए किया जाता है। यदि कोई व्यक्ति जिसके कान में एक्स्ट्रा wax बन wax बन गया हो, जिस वजह से उसको ठीक से सुनाई नहीं दे पा रहा हो, या फिर कान में दर्द हो रहा हो, कान ब्लॉक हो गई हो, तो इन सारे प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए आपको Clear wax का प्रयोग किया जाता है। अगर हम इसके मोड ऑफ एक्शंस की बात करें तो यह ड्रॉप आपका ओ टू रिलीज करती है, जिस वजह से एक फॉर्म बनता है जो कि wax को स्किन से दूर कर देता है। यह कान के wax को सॉफ्ट करता है, उसको बाहर निकालने के लिए काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। वीडियो में जान लेते हैं दोस्तों इसके वार्निंग्स के बारे में कि वह कौन से व्यक्ति है जिसे हम यह ear wax, Clear wax का प्रयोग नहीं कर सकते। तो यदि कोई व्यक्ति जिसके कान से तरल पदार्थ बाहर आ रहा हो तो उस पेशेंट को यह नहीं देना चाहिए। साथ ही साथ कान में किसी प्रकार का इंजरी हो गया हो, यदि कोई व्यक्ति जिसके कान में खुणूच हो गई हो, छिल गई हो या फिर ब्लीडिंग हो रहा हो, तो उसे भी हम यह ड्रॉप नहीं दे सकते। साथ ही साथ यदि कोई व्यक्ति जो कि रिसेंटली ईयर सर्जरी करवाया हो, कान का ऑपरेशन हुआ हो, तो उसे भी यह ear wax नहीं दिया जाता है।
इसके अलावा अगर हम और वार्निंग्स या प्रिकॉशंस की बात करते हैं तो यदि कोई व्यक्ति जिनके ईयर ड्रम में होल हो गया हो तो इस दवा का प्रयोग नहीं किया जाता है। साथ ही साथ यदि कोई व्यक्ति जो कि पालाडाइक्लोबेंजीन या फिर क्लोरोब्यूटिन से एलर्जिक रखता हो तो उसे भी यह ear wax drop नहीं दिया जाता है। तो ये इनके कुछ महत्वपूर्ण वार्निंग्स एवं प्रिकॉशंस है। अगर आप ऐसा कुछ हो रखा है आपको तो आप एक बार आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें, तभी जाकर के इस वैक्स का प्रयोग करें, नहीं तो यह आपको बहुत ज़्यादा घातक हो सकती है। अब हम वीडियो में जान लेते हैं दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। अगर हम इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो ऐसा कोई ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट्स नहीं देखा गया, फिर भी आपको कान में ईचिंग हो सकती है, दर्द हो सकता है, तो ये एक दो आपको ये कॉमन साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। बट हो सकता है इसके अलावा कोई अनवांटेड साइड इफेक्ट्स आपको देखने को मिले तो आप फर्दर अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। अब वीडियो के लास्ट में हम यह जान लेते हैं दोस्तों कि इस Clear wax को डालने का सही तरीका क्या है। तो अगर हम Clear wax को सही तरीका की बात करें डालने के लिए अपने कान में, तो अगर आप Clear wax को परचेज करते हैं या फिर किसी भी ब्रांड को परचेज करते हैं जो कि वैक्स डिजॉल्विंग के लिए प्रयोग में लाया जाता है, तो उसमें सबसे पहले आपको कंपनियों द्वारा एक ड्रॉपर प्रोवाइड की जाती है। तो सबसे पहले आप ड्रॉपर को पूरी तरह से भर लें, साथ ही साथ सिर को मतलब दूसरी तरफ में आप झुका लें। अगर सपोज दैट आपका कान अगर लेफ्ट साइड का इन्फेक्टेड है तो आप सिर को राइट साइड की तरफ मोड़ लें, और अगर राइट साइड का कान इन्फेक्टेड है तो आप लेफ्ट साइड की तरफ अपने सिर को झुका करके पाँच से आठ बूंद डालें। साथ ही साथ इसका प्रयोग आप दिन में तीन से चार बार करें एवं कंटिन्यू दो से तीन दिन या चार दिन तक आप करें। उसके बाद जो आपका वैक्स है वह धीरे धीरे ऑटोमेटिकली स्किन छोड़ करके वह बाहर आने लगेगा। इसको जब डालने के बाद कम से कम दस मिनट तक अपने कान में ईजिली रहने दें। उसके बाद आप कान में हो सकता है तो आप थोड़ा कॉटन वगैरह डाल सकते हैं ताकि वह पदार्थ बाहर आपके कपड़े पे ना गिरे, जो वैक्स डिजॉल्विंग है ड्रॉप है वह बाहर ना गिरे आपके कान से और आपके कपड़े गंदे ना हो। इसके साथ आप वाश अपने हाथों को अच्छे से धो लें क्योंकि यह बहुत ज़्यादा घातक हो सकता है। तो फ्रेंड्स, यह था संपूर्ण डिटेल्स आपका ear wax के बारे में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स आपसे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।